प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel DJ sir पर। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला ये सेशन, जिसमें कि geography के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रृंखला पर बात होने वाली है। देखिए, 5 मार्च को आप सभी लोगों का पेपर है, ठीक है स्टूडेंट्स, और आप सभी लोगों को पहले ही मिल रहा है कंटेंट, तो पहले से तैयारी करिए, जबरदस्त तरीके से कीजिए और DJ Sir Channel के साथ जुड़कर करेंगे तो और भी बेहतर आप करेंगे। अपना भूगोल के मोस्ट इंपॉर्टेंट लघु उत्तरीय प्रश्नों की श्रृंखला पर बात होने वाली है, जो 2024 के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। और उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट मॉडल पेपर है और साथ ही साथ जो न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग आपका ये पूरा का पूरा सेशन रहेगा। देखिए, पहला प्रश्न क्या है, प्राकृतिक क्रियाकलाप से आप क्या समझते हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण, प्राकृतिक क्रियाकलाप से आप क्या समझते हैं और उदाहरण सहित इसका क्या करना है, वर्णन करना है। तो प्राकृतिक क्रिया क्रियाकलाप का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स, कि ऐसे समस्त व्यवसाय जिनके द्वारा मनुष्य क्या करता है, प्राकृतिक संसाधनों से सीधे भोजन, वस्त्र, आवास तथा अन्य सुविधाएं प्राप्त करता है तथा जिन व्यवसायों करने के लिए विशेष ज्ञान, शिक्षा की आवश्यकता नहीं होती है, उन्हें हम लोग प्राथमिक क्रियाकलाप कहते हैं। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट था। देखिए, ऐसा व्यवसाय जिसके द्वारा मनुष्य प्राकृतिक संसाधनों से सीधे भोजन, वस्त्र, आवास तथा अन्य सुविधाएं प्राप्त करता है और व्यवसायों को करने के लिए विशेष ज्ञान, शिक्षा की आवश्यकता नहीं होती है, तो हम लोग उसे क्या बोलते हैं, प्राथमिक व्यवसाय या प्राथमिक क्रियाकलाप कहते हैं। देखिए, जल में मछली पकड़ना, ठीक है दोस्तों, देखिए जल में मछली पकड़ना क्या है, एक प्राथमिक ये प्राकृतिक क्रियाकलाप है, ठीक है ना। प्राकृतिक क्रियाकलाप के रूप में मतलब आप स्वतः ही पकड़ सकते हैं, ठीक है, पकड़ सकते हैं, जा सकते हैं, ले सकते हैं, कोई आपके लिए रोक टोक नहीं है, कोई विशेष बहुत ट्रेनिंग की जरूरत नहीं है। तो जल में मछली पकड़ना देखिए प्राकृतिक क्रियाकलाप में हो जाएगा। पशुचारण, गाय भैंस हो गया, गांव देहात के लोग देखेंगे अक्सर दिन भर कोई काम नहीं तो लेके गाय भैंस घूम रहे अपना चला रहे हैं, तो पशुचारण करना, पशुपालन का व्यवसाय हो गया, जैसे मुर्गी पालन हो गया, बकरी पालन हो गया, मत्स्य पालन हो गया, तो ये सभी जितने भी व्यवसाय होते हैं इन सभी को हम लोग प्राकृतिक क्रियाकलाप में रखते हैं। इसके अलावा देखिए दोस्तों, लकड़ी काटने का जो व्यवसाय होता है वो भी प्राकृतिक क्रियाकलाप में ही होता है ना, लकड़ी काटने का व्यवसाय। तो ये देखिए कुछ महत्वपूर्ण व्यवसाय हो गए जो कि आपके प्राकृतिक क्रियाकलाप में लिए जाते हैं। और इन चीजों के देखिए दोस्तों, व्यवसाय करने के लिए विशेष ज्ञान और शिक्षा की आवश्यकता नहीं होती है, ये सीधे मतलब ये सुविधाएं सीधे आप प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है ना। ये है आपका पहला प्रश्न और पहला ही प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए दूसरे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न क्यों जब बढ़ते हैं तो देखिए ये भी बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। प्रश्न संख्या दो, आयात और निर्यात से आप क्या समझते हैं? देखिए भूगोल का पेपर बने और उसमें आयात और निर्यात में से किसी को ना पूछा जाए या फिर दोनों को ना पूछा जाए या, या फिर इन दोनों में अंतर ना पूछा जाए, ये तो पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है, इम्पॉसिबल है। तो उसी में देखिए ये प्रश्न है आप लोग का आयात और निर्यात। देखिए दोस्तों, आयात और निर्यात के बारे में बात किया जाए तो जब कोई देश किसी दूसरे देश से कोई माल अपने घरेलू बाजार में बेचने के लिए खरीदता है तो उसे आयात कहते हैं, ठीक है। दूसरे देश से माल खरीद कर अपने यहाँ बेचना आयात कहलाता है।
निर्यात का मतलब क्या होता है, जब एक देश किसी दूसरे देश को अपने यहाँ उत्पादित वस्तुओं को बेचता है ना, दूसरे देश को अपने यहाँ जो पैदा हुआ दूसरे को दिया गया, तो उसे हम लोग कहते हैं निर्यात। जैसे हमारे यहाँ कहा गया, जैसे कहा गया विदेशों से हम लोग कोई चीजें मंगा रहे हैं, किसी टेक्नोलॉजी को मंगा रहे हैं या कोई व्यवस्थाएं मंगा रहे हैं, तो हम वहां से मंगा रहे हैं, तो ये आयात हो गया। और हम अपने यहाँ से कोई खाद्य सामग्री जैसे हम भेज दी वहां के लिए, तो इसे निर्यात कहा जाएगा, ठीक है। तो दे दो, दो देशों के मध्य देखिए डिस्टेंस के रूप में होता है, सापेक्ष के रूप में, प्रदेशों के मध्य भी होता है, तो तमाम तरह के हैं, उसके दृष्टिकोण अपने अलग अलग हैं, ठीक है। लेकिन आयात और निर्यात ये जो है भूगोल के बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट ये तथ्यों में एक रहेंगे। और ये जो है डिस्टेंस ये केवल इसी में नहीं है, बल्कि आपके जो ये जो प्रश्न है आप लोग का, देखिए ये जो ये वाला प्रश्न आयात निर्यात, तो ये आपका अर्थव्यवस्था में भी देखा है तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, अर्थशास्त्र के दृष्टिकोण से भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। भूगोल के लघु उत्तरीय प्रश्नों की श्रृंखला में आगे बढ़ते हैं। देखिए तीसरा प्रश्न क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं से क्या लाभ है। देखिए बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं, देखिए डिस्टेंस ऐसी नदी घाटी परियोजनाएं जो कि कई उद्देश्यों को पूरा करती हैं या कई उद्देश्यों को ध्यान में रखते हुए बनाई गई जो नदी घाटी परियोजनाएं या जो योजनाएं होती हैं उनको हम लोग कहते हैं नदी घाटी परियोजना, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। भूगोल में इस पेपर प्रश्नों में बार बार पूछा जाने वाला। देखिए इसके लाभ क्या है, देखिए इसके कुछ लाभ महत्वपूर्ण हैं। पहला क्या है कि इस प्रकार की योजनाएं जो होती हैं बाढ़ जैसे भयानक खतरे को रोकने में सहायक है। देखिए दोस्तों, बाढ़ में जो होता है मुख्य रूप से देखा जाए तो बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं जो होती हैं वो बाढ़ को नियंत्रित करने का काम एक तरीके से करती हैं, ठीक है ना, पानियों को रोक, रोक, रोकते हैं जो डैम के माध्यम से। दूसरा क्या हो गया, इनसे जल विद्युत का उत्पादन होता है। ये देखिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जल विद्युत का उत्पादन होता है, ये आपका दूसरा हो जाएगा। तीसरा देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या होगा इसमें चीज, जल सिंचाई के लिए बांध उपयोगी है, यानी जल जो होता है डिस्टेंस जल सिंचाई के लिए बांध उपयोगी है। देखिए सिंचाई करना करने के लिए देखिए गांव में जो होता है मुख्य रूप से जो, तो यानी यहाँ पर जो प्रयोग किए जाते हैं क्या, बांध के पानी का उपयोग किया जाता है सिंचाई में, तो ये बहुत बड़ा बहुत बड़ा काम हो जाता है, ठीक है ना। चौथा देखिए महत्वपूर्ण पॉइंट क्या क्या हो जाएगा, इसका जो जल होता है घरेलू कामकाज तथा उद्योग के लिए भी उपयोग में ले सकते हैं। किसका जल, जो नदी घाटी परियोजना की, की जाती है। देखिए पांचवा महत्वपूर्ण पॉइंट क्या हो जाएगा, यहाँ पर अपने मनोरंजन के लिए भी लोग जाते हैं। देखिए दोस्तों बहुत, जैसे यहाँ पर देखेंगे आप लखनिया दरी, देवदरी, ये सब तरह तरह के ना, जैसे हम लोग वाराणसी से देखेंगे तो मिर्जापुर जिले में सोनभद्र से बॉर्डर पर जो है देवदरी, लखनिया दरी, तो ये सब देखिए परियोजनाओं के तौर पर ही है। और वहाँ पर देखेंगे लोग अक्सर लोग घूमने के लिए, फिरने के लिए भी जाते हैं, पर्यटन स्थल के रूप में भी बन जाता है वो एक तरीके से, ठीक है ना। टूर वगैरह लेके जाना, ये चीजें भी देखने को मिलती हैं।
नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रृंखला चले एडुकेशन। यदि थोड़ा सा भी हेल्पफुल लग रहा है सेशन तो इसे अपने क्लासमेट पर शेयर जरूर कीजिएगा और बने रहिए dj sir Channel के साथ और जबरदस्त तरीके से इसे अपने क्लासमेट पर भी शेयर कीजिएगा। अनुदान क्या है? देखिए अनुदान का मतलब क्या होता है, वह आर्थिक सहायता जो राज्य शासन, आधिकारिक संस्था आदि की ओर से किसी विशेष कार्य के लिए किसी व्यक्ति या संस्था को दी जाती है। इसका मतलब देखिए आर्थिक सहायता यानी किसी राज्य शासन या आधिकारिक संस्था आदि के द्वारा क्या करना, किसी विशेष कार्य के लिए किसी व्यक्ति या संस्था को दिया जाने वाला। जैसे क्या किया गया, कोई व्यक्ति है, कोई व्यक्ति विशेष है या सरकार है, कोई बेहतर काम हो रहा है, सामाजिक काम हो रहा है, तो सामाजिक काम करने के लिए किसी व्यक्ति, संस्था, ट्रस्ट को तो जो पैसा दिया जाता है कि लीजिए भैया आप यहाँ पर लोगों की भलाई कीजिए, तो उसी को बोला जाता है अनुदान। ठीक है, अनुदान के बारे में देखा जाए तो इसका देखिए अन्य नाम जो है वित्त पोषण करना। देखिए वित्त का पोषण करना यानी धन से पोषण करना, अर्थात किसी संस्था अथवा संगठन को वित्तीय सहायता प्रदान करना ही क्या कहलाता है, अनुदान कहलाता है। ठीक है, संस्था अथवा संगठन को वित्तीय सहायता देना ही क्या कहलाता है, अनुदान कहलाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर जल प्रदूषण की रोकथाम के लिए उपाय बताइए। देखिए जल प्रदूषण की रोकथाम के लिए अगर देखा जाए तो देखिए जल प्रदूषण होता क्या है, शुद्ध जल का ना मिलना ही जल प्रदूषण है। ठीक है, प्रत्येक घर में देखिए सेप्टिक टैंक होना चाहिए, ये पहली महत्वपूर्ण बात हो जाएगी, तब आप जल प्रदूषण को रोक सकते हैं। दूसरा क्या है यहाँ पर, शोधन के पूर्व औद्योगिक अपशिष्टों को जल में नहीं छोड़ना चाहिए, ये देखिए दूसरा पॉइंट हो जाएगा आप लोगों का, जल की रोकथाम में ये महत्वपूर्ण हो जाएगा आपका। ठीक है ना। तीसरा देखिए क्या है, जल स्रोतों में जो है पशुओं को भी नहीं धोना चाहिए। देखिए पशुओं को हो गया, बहुत सारे गंद गंदगी वगैरह जो है लोग ले जाकर सीधे क्या करते हैं, धो देते हैं। तो ये भाई जाहिर सी बात है, जलों में आप सीधे डायरेक्ट कर देंगे तो जल प्रदूषण तो होना स्वाभाविक है। ठीक है ना। यहाँ पर देखिए चौथा क्या हो जाएगा, कीटनाशक को देखा जाए, कवकनाशियों को देखा जाए आदि के रूप में जो है निम्नीकरण योग्य जो है पदार्थों का प्रयोग करना चाहिए। तो ये भी जो है मुख्य रूप से इसमें शामिल होता है। ठीक, तो ये था डिस्टेंस। देखिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर आप सभी लोगों के लिए देखिए मानव भूगोल से आप क्या समझते हैं, महत्वपूर्ण प्रश्न है। मानव भूगोल से आप क्या समझते हैं। मानव भूगोल के बारे में अगर बात किया जाए तो देखिए भूगोल की वह प्रमुख शाखाएँ जिसके अंतर्गत क्या होता है, मानव की उत्पत्ति से लेकर वर्तमान समय तक उसके पर्यावरण के साथ संबंधों का अध्ययन किया जाता है। एक तरीके से रिलेशंस क्या है इसमें देखिए कि मनुष्य को और भूगोल को, यानी कि पर्यावरण को, भूगोल को और साथ ही साथ पर्यावरण को, मानव मनुष्य को और पर्यावरण को लेकर जो है अध्ययन किया जाता है, उसे हम लोग कहते हैं मानव भूगोल। मानव भूगोल देखा जाए तो एक अत्यंत लोकप्रिय और बहु अनुमोदित परिभाषा है।
मानव एवं उसका प्राकृतिक पर्यावरण के साथ समायोजन का जो अध्ययन होता है उसे ही हम लोग मानव भूगोल कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये रहा मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रृंखला। डियर स्टूडेंट्स, ये प्रश्नों की श्रृंखला आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और यदि वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो इसे अपने क्लासमेट पर शेयर जरूर कीजिएगा। और पाँच, 5 मार्च को एग्जाम में जाने से पहले जो है इस चैनल पर जो DJ sir channel, channel पर जो भी geography के जितने मोस्ट इंपॉर्टेंट आप लोगों को लेक्चर उपलब्ध कराए गए हैं तो उन सभी को देख कर जाइएगा, क्योंकि सभी जो प्रश्न हैं वो एक से बढ़कर एक हैं और एग्जाम में आपको लाभान्वित करने वाले हैं। डियर स्टूडेंट्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद, जय भारत। और शिक्षा शास्त्र के लिए, इतिहास के लिए और साथ ही साथ समाज शास्त्र के लिए तैयार रहिए DJ sir channel के साथ जुड़कर।